दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में और आज है 19 अप्रैल 2021। चलिए महत्वपूर्ण परीक्षाओं से जुड़ी खबरें देख लेते हैं टू द पॉइंट, देर न करते हुए। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद एनएसएसी बहुत ही महत्वपूर्ण है प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा दोनों की दृष्टि से। इसके उद्देश्य किस लिए इसकी स्थापना की गई है, ये मुख्य परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण है और प्रीलिम्स के दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। हाल ही में राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की पहली बैठक आयोजित की गई थी। ये है क्या? तो उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग जो DPIIT है उसके द्वारा राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद का गठन किया गया है। तो पहली बात तो यही हो गई कि किसने गठन किया है, तो DPIIT ने। इसका कार्य सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने और बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर प्रदान करने, पैदा करने हैं। तो देश में नवाचार, इनोवेशन और स्टार्टअप्स को विकसित करने के लिए एक सशक्त परिवेश का निर्माण करने के लिए आवश्यक उपायों पर सलाह देना है कि क्या-क्या किया जाए कि नवाचारों को बढ़ावा मिल सके, प्रोत्साहन मिल सके और स्टार्टअप्स को बढ़ावा मिल सके, ताकि मेक इन इंडिया और मैन्युफैक्चरिंग हब भारत को बनाने की जो संकल्पना है उसको कंप्लीट, पूर्ण किया जा सके। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद के कार्य क्या होंगे, बहुत महत्वपूर्ण है, कार्य भी पूछ सकता है मुख्य परीक्षा में। तो नागरिकों और छात्रों में नवाचार की संस्कृति को बढ़ावा देने संबंधी उपायों का सुझाव देना होगा। अर्ध शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों सहित पूरे देश में अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में नवाचार को बढ़ावा देना होगा। इनक्यूबेशन, अनुसंधान और विकास के माध्यम से रचनात्मक और अभिनव विचारों के लिए सहयोग देना तथा उन्हें कीमती उत्पादों के रूप में परिवर्तित करना और परिवर्तित करने के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना, ये इसके कार्य होंगे। N S A, N S A C की जो संरचना होगी ये भी महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय स्टार्टअप सलाहकार परिषद की अध्यक्षता वाणिज्य और उद्योग मंत्री द्वारा की जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यही है इसका, ठीक है। इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? वाणिज्य और उद्योग मंत्री। आपको पता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत ही DPIIT विभाग आता है। परिषद में केंद्र सरकार द्वारा नामित गैर सरकारी सदस्य भी शामिल किए जाएंगे। इस परिषद में संबंधित मंत्रालयों, विभागों, संगठनों के सदस्य पदेन सदस्य के रूप में शामिल होंगे। लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? वाणिज्य और उद्योग मंत्री। विश्व जनसंख्या रिपोर्ट 2021 UNFPA द्वारा जारी की गई। चर्चा में क्यों आई? तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने my body is my own, ये आप शीर्षक याद रखिएगा, विश्व जनसंख्या रिपोर्ट, वर्ल्ड पॉपुलेशन रिपोर्ट 2021 जारी की। यह पहली बार है जब संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट ने शारीरिक स्वायत्तता पर ध्यान केंद्रित किया है, जिसे हिंसा के डर के बिना आपके शरीर के विषय में या किसी और के लिए निर्णय लेने की शक्ति तथा एजेंसी के रूप में परिभाषित किया गया है। लिंग, लैंगिक असमानता को एक तरफ से ये द्योतक है कि किस तरह से कितनी महिलाएं ऐसी हैं या किस देश में महिलाओं की क्या स्थिति है शरीर, अपने शरीर के बारे में निर्णय लेने के आधार पर, ठीक है।
संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष क्या है? तो यह संयुक्त, आज हमने सुबह इसके बारे में बताया था किसकी क्या रैंकिंग है सुबह वाले वीडियो में, सॉरी कल वाले में वीडियो में, मतलब 18 अप्रैल वाले वीडियो में, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। यह संयुक्त राष्ट्र महासभा का एक सहायक अंग है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, जो इसके यौन तथा प्रजनन स्वास्थ्य एजेंसी के रूप में कार्य करता है। यूएनएफपीए का जनादेश संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद द्वारा स्थापित किया गया। तो ये संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद जो संयुक्त राष्ट्र का एक प्रमुख अंग है, छह अंगों में से, उसके जनादेश, यूएनएफपीए का जनादेश जो है इसके द्वारा स्थापित किया है, अर्थात यूएनएफपीए इसके अंतर्गत कार्य करता है। स्थापना की बात करें तो यूएनएफपीए की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में ट्रस्ट फंड के रूप में स्थापित किया गया था, जिसका परिचालन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ। इसे वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष नाम दे दिया गया, लेकिन इसका संक्षिप्त नाम जो कि पहले था यूएनएफपीए, जनसंख्या गतिविधियों के लिए संयुक्त राष्ट्र कोष को भी बरकरार रखा गया। मतलब जो संक्षिप्त नाम है वो यूएनएफपीए ही रहा, लेकिन जो वर्तमान जो इसको इसका वास्तविक नाम है वो संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष है। ठीक है, United Nations Population Fund UNPF इसका आधिकारिक नाम है अगर शॉर्ट फॉर्म में करें, लेकिन शॉर्ट फॉर्म में वो ना लिख करके उसका जो पुराना नाम है यूएनएफपीए ही लिखते हैं। अर्थात यूनाइटेड नेशंस, ये फुल फॉर्म पूछा जाए तो लिख दीजिएगा United Nations Fund for Population Activities. Okay, इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो यूएनएफपीए प्रत्यक्ष रूप से स्वास्थ्य पर सतत विकास लक्ष्य नंबर तीन, लक्ष्य नंबर हमने बताया कि सत्रह लक्ष्य जो हैं उनको क्रम से याद रखिएगा, कौन सा भूख से संबंधित है, कौन सा बीमारी से, कौन स्वास्थ्य संबंधित है, कौन सा आपके मजदूरी से संबंधित है, कौन सा जल से संबंधित है, कौन सा महिलाओं के सशक्तिकरण से संबंधित है, ठीक है, कौन सा समानता से संबंधित है, कौन न्याय से संबंधित है, ये सब आपको रट लेना है सत्रहों। तो सतत विकास लक्ष्य नंबर तीन शिक्षा पर, ये स्वास्थ्य पर है, शिक्षा पर लक्ष्य चार है, सतत और समावेशी शिक्षा की बात की गई है, और लिंग समानता पर लक्ष्य पाँच है। इन तीनों के संबंध में ये कार्य करता है। ठीक है, इन सभी लक्ष्यों को 2030 तक प्राप्त करना है। एकदम रट जाना चाहिए सत्रहों लक्ष्य, क्योंकि प्रीलिम्स में तो महत्वपूर्ण है ही, मुख्य परीक्षा में भी जब निष्कर्ष या फिर इस संदर्भ में कोई भी चीज़ें आएंगी तो इन सत्रहों में देखेंगे क्या इन लक्ष्यों से संबंधित कोई बात है, तो आप सतत विकास लक्ष्यों की बात जरूर वहाँ पे करोगे। निधि की बात करें तो यूएनएफपीए पूरी तरह से अनुदान देने वाली सरकारों, अंतर सरकारी संगठनों, निजी क्षेत्रों, संस्थानों और व्यक्तिगत स्वैच्छिक योगदान द्वारा समर्थित है। संयुक्त राष्ट्र के नियमित बजट का इसमें कोई योगदान नहीं है, ध्यान रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र का जो नियमित बजट है उससे यूएनएफपीए को इसके फंड में कोई भी बैलेंस नहीं आता है। ओके, उड़ीसा में भी डॉल्फिन की जनगणना कराई गई है। चिल्का झील आपको पता होगा कि खारे पानी की, भारत की ही नहीं एशिया की सबसे बड़ी झील है जो कि उड़ीसा में स्थित है। तो इरावदी डॉल्फिन आपको पता है पाई जाती है वहाँ पे, और उसकी जनगणना कराई गई है। उसमें बहुत ही अच्छे आंकड़े आए हैं कि पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष दोगुनी वृद्धि दर्ज की गई है डॉल्फिन की आबादी में, लगभग दोगुनी। इरावदी डॉल्फिन की बात करें दोस्तों तो इसका निवास स्थान कई बार पूछा गया है। तो भारत जैसे देशों में अर्थात दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया में, इनके तटीय क्षेत्रों में, और तीन प्रमुख नदियां जो हैं एशिया की, एक अय्यारवाड़ी है जो कि म्यांमार में बहती है, महाकाम है जो कि इंडोनेशियाई बोर्नियो, जो बोर्नियो द्वीप है जो इंडोनेशिया के कब्जे में आता है वहाँ, और मेकांग में पाई जाती है। तो ये तीन प्रमुख नदियों में इनका निवास स्थान पाया जाता है और दक्षिण दक्षिण पूर्वी एशिया के तटीय प्रदेशों में, जिसमें भारत भी शामिल है। इसकी संरक्षण स्थिति की बात करें तो I U C N red list, red list, red जो लाल सूची है उसमें ये लुप्तप्राय प्रजाति की कैटेगरी में आती है। साइट्स में परिशिष्ट वन में, साइट्स की जो परिशिष्ट हैं उसमें परिशिष्ट वन में आती हैं। सी एम एस में माइक माइग्रेटरी प्रजाति पर सम्मेलन जो है उसमें परिशिष्ट वन में, और वन जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत अनुसूची वन में इनको रखा गया है। तो एक प्रकार से पूर्णतः प्रतिबंध है इनके अवैध व्यापार पर। चिल्का झील की बात करें तो उड़ीसा की चिल्का झील एशिया की सबसे बड़ी एवं विश्व की दूसरी सबसे बड़ी समुद्री झील है। यह उड़ीसा राज्य में भारत के पूर्वी तट पर स्थित है, जो बंगाल की खाड़ी से रेत की एक छोटी सी पट्टी से अलग होती है। शीतकाल के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवासी पक्षियों को आकर्षित करने वाला सबसे बड़ा मैदान यहीं पर स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में चिल्का झील को रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व का पहला भारतीय मातृभूमि नामित किया। देखिए प्रश्न कैसे उठाता है, यहाँ से दो स्टेटमेंट उठा लेगा। पहला स्टेटमेंट उठाएगा कि स्टेटमेंट वन देगा कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में इसको झील नाम नहीं देगा, इसको रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व का पहला भारतीय आर्द्रभूमि नामित किया गया था। पहला स्टेटमेंट हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट दे देगा कि भारतीय महाद्वीप में शीतकाल के दौरान प्रवासी पक्षियों को आकर्षित करने वाला सबसे बड़ा मैदान यहाँ पर स्थित है। ये दो स्टेटमेंट दे देगा और फिर ऑप्शंस देगा, पहला सही, दूसरा सही, दोनों सही, दोनों गलत, न तो एक सही न तो दो गलत। तो यहाँ पे दोनों ही सही हो जाएं तो या सॉरी चिल्का झील नाम से दे सकता है, या फिर ये पूछ लेगा ये स्टेटमेंट किस आ, किसके बारे में है? तो ए बी सी डी ये चार ऑप्शन दे देगा और उसमें एक चिल्का झील रहेगा। तो इस तरह से जब आप पढ़ेंगे चीज़ों को, जब पढ़ा करिए तो थोड़ा सा अपने से इस तरह के प्रश्न मन में बन, माइंड में बना लिया करिए, तो इससे क्या होगा, आपको मेमोरी में ज़्यादा समय तक ये चीज़ें रहेंगी। चिल्का में प्रमुख आकर्षण इरावदी डॉल्फिन है, जिन्हें अक्सर सात पाड़ा द्वीप के पास देखा जाता है। कहाँ? सात पाड़ा द्वीप के पास। यूनेस्को की बात करें तो यूनेस्को यानी संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, संयुक्त राष्ट्र का ही एक भाग है। इसका मुख्यालय दोस्तों कहाँ है? पेरिस में, फ्रांस में। 16 नवंबर 1945 को इसका गठन हुआ था। ठीक, इसका कार्य क्या है? शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति और संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति पे इसकी स्थापना की गई थी ताकि शिक्षा, विज्ञान और संस्कृति के द्वारा विश्व में शांति लाई जा सके। उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य शिक्षा, संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना है, ताकि संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में वर्णित न्याय, कानून का राज, मानवाधिकार एवं मौलिक स्वतंत्रता हेतु वैश्विक सहमति बन पाए, उसको पाया जा सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको किसी कोर्स में सम्मिलित, तो अब आपको पता है हिंदी साहित्य भी आरंभ हो गया है, वैकल्पिक विषय बहुत लोग पूछ रहे थे, तो हिंदी साहित्य, पी एस I R, लोक प्रशासन और समाजशास्त्र, ये विषय चल रहे हैं वैकल्पिक विषय। तो आप लोगों को अगर ज्वाइन करना हो वैकल्पिक विषय पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको डिमांड है आपकी अन्य वैकल्पिक विषयों की तो बता सकते हैं, उनको भी हम स्टार्ट करवा देंगे। तो पूरी ज़ोर शोर के साथ आप लोग तैयारी करिए, बहुत महत्वपूर्ण है 2021 का एग्ज़ाम। हाँ, अभी वर्तमान समय जो है कहा नहीं जा सकता कि परीक्षाएँ समय से होंगी या नहीं होंगी, लेकिन चूँकि जितनी तेज़ी से अध्यक्ष जो नए आए हैं उनका जो उनकी नियुक्ति हुई है बहुत जल्द हुई है, तो ये ऐसा लगता है कि एग्ज़ाम समय से कराए जाने के लिए प्रतिबद्ध है आयोग और सरकार भी। तो आपको भी उसी तरीके से सोचना चाहिए। ये बात अलग है कि अगर कठिन परिस्थितियों में, विपरीत परिस्थितियों में एग्ज़ाम डेट आगे बढ़ती है, उससे आपका नुकसान नहीं होगा, लाभ ही होगा कि आपको रिवीजन करने का समय मिल जाएगा। लेकिन आपको तेरह जून की डेट को ही ध्यान में रखते हुए और अक्टूबर में जो आपका एग्ज़ाम है मुख्य परीक्षा, उसको ध्यान में रखते हुए तैयारी अपनी करनी है। आंसर राइटिंग ग्रुप बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत समझ लीजिए कि अमृत है आपके लिए। आंसर राइटिंग कहीं भी है, ज्वाइन करिए। हमारे यहाँ छात्रों के अंदर जो एक महीने, पिछले एक डेढ़ महीने में आंसर राइटिंग उत्तर लेखन शैली में जो तब्दीली आई है, उस आधार पे कह रहा हूँ कि उत्तर लेखन पे आप लोग विशेष ध्यान दीजिए, वही एक बड़ा अंतर साबित होगा जब भी आप एग्ज़ाम देने जाओगे मुख्य परीक्षा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये नंबर है, नोट कर लीजिएगा, कभी भी कोई प्रॉब्लम हो व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क करके पूछा ताछी कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।